आज मॉर्निंग में ना मैंने बनाया बहुत ही यम्मी, बहुत स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी यस ब्रेकफास्ट। और ये इतना अच्छा लगता है ना, मतलब आपको सुबह सुबह अगर ये मिल जाए ना तो बस क्या ही कहने हैं, फिर तो आपकी पूरे दिन की छुट्टी हो जाती है। फिर ना आपको दोपहर में भूख लगती है और ना आपका कुछ खाने का मन करता है, क्योंकि आप इतने फुल हो जाते हो इसको खाकर। तो आज मैं बनाने वाली हूँ paneer bhurji विद पराठा। यस, ये है पराठा, इसको मैंने अजवाइन और मगरेला डाल के बनाया है। पराठा मैं नॉर्मली वैसे ही बनाती हूँ। और जो मॉर्निंग में आज सुबह मैंने बना दी पनीर की भुर्जी। ये बनाना बहुत आसान है, झटपट बन जाती है। एक साइड आप पराठे बनाते रहो, दूसरी साइड ये भुर्जी तैयार हो जाती है, है ना। तो इसके लिए मैंने क्या करा है, एक ले लिया है पैन, और पैन लेने के बाद मैंने उसमें डाल दिया बिल्कुल थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल हम ज़रा सा डालेंगे क्योंकि हम हमें बहुत ज़्यादा ऑयल यूज़ नहीं करना है किसी भी खाने में, मतलब हमें कोशिश यही करनी है कि लेस ऑयल और लेस मसाले में हम खाना बनाएं। उसके बाद मैंने जीरा हींग का तड़का देने के बाद इसमें डाल दिया है थोड़ा सा अदरक कूच के। तो अदरक से बहुत ही अच्छा हाजमा तो हो ही जाता है और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पर मैंने डाल दी है दो हरी मिर्च बारीक काट कर, क्योंकि मैं लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं करती हूँ, मैं हरी मिर्च ही डालना प्रेफर करती हूँ। तो इसलिए आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप मिर्च को स्किप भी कर सकते हो, है ना। सिंपल आप काली मिर्च पाउडर डाल सकते हो। और यहाँ पर जब मेरी ये जो मिर्च थी ना वो भुन गई तो मैंने इसमें डाल दी थी एक बारीक कटी हुई प्याज। और प्याज को भी ना हम अच्छे से भून लेंगे और इसका गोल्डन ब्राउन कलर जब आ जाएगा ना तो उसके बाद हम इसमें जो भी चीज़ें डालनी हैं वो हम डालेंगे। इसके बाद मैंने इसमें क्या करा है, जब मेरी प्याज भुन गई तो मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा टमाटर। तो ये एक टमाटर था आ, मीडियम साइज़ का, तो वो मैंने बारीक काट के डाल दिया है। अगर आपके पास मटर है ना तो आप मटर भी डाल सकते हो। जैसे अगर आपके पास इस टाइम सीज़न चल रहा है तो थोड़ी सी मटर डाल सकते हो इसी टाइम पर, और उनको भी आप अच्छे से भून सकते हो। टमाटर मेरा गल जाए इसके लिए मैंने थोड़ा सा इसमें डाल दिया है नमक, तो हम नमक इसी टाइम पर डाल देंगे और इसको हम अच्छे से गलने देंगे टमाटर को। और ट्रस्ट मी, ये भुर्जी बनाना मतलब paneer bhurji बनाना ना बहुत ही आसान होता है। और जैसे आपके पास paneer हो और सिंपल आपको किसी मतलब सूखा कुछ खाना हो ना, ड्राई सब्जी कुछ खानी हो, तो आप इसको साइड डिश के रूप में भी रख सकते हो। जैसे आपने कुछ दाल बनाई है, दोपहर की बात कर रही हूँ, अगर सपोज़ ये तो मैंने मॉर्निंग में बनाया, बट दोपहर में अगर आप बना रहे हो तो कोई दाल बनाई है, कुछ बनाया, तो आप उसमें साइड डिश की तरह रख सकते हो। इसके बाद जब मेरा टमाटर भुन गया था तो मैंने इसमें डाल दिया था थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर, बिल्कुल ज़रा सा गरम मसाला। और इनको भी ना हम हल्का हल्का भून लेंगे, मतलब मसाले को बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है क्योंकि ये सूखा ही हम बना रहे हैं, सूखी ग्रेवी वाला है। आ, मतलब इसमें हमने पानी वगैरह भी कुछ नहीं डालना है। या तो बहुत ही ईजी और बहुत झटपट बन जाती है। और ये है मेरा paneer. तो paneer को ना मैंने क्रश कर लिया था पहले से ही, तो आप डायरेक्टली, वैसे तो मैं डायरेक्टली भी फोड़ देती हूँ इसमें ही, है ना, बट मैंने अलग से इसमें प्लेट में क्रश कर लिया था। तो वो paneer आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो। तो यहाँ पर ये आई थिंक 200 ग्राम paneer है।
तो आपको थोड़ा कम ज़्यादा। और ये जो भुर्जी है ना, मतलब इतने paneer में मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि तीन लोगों के लिए काफ़ी होती है। अभी आपको लग ज़रा सी रही होगी, ऐसा लग रहा होगा यार ये तो बहुत कम है, ये तीन लोगों में कहाँ खाई जाएगी, बट ट्रस्ट मी ये जो paneer bhurji होती है ना, paneer का कोई भी अगर आप डिश खाओगे ना तो paneer जो होता है ना वो हैवी होता है, तो आपको बहुत जल्दी फिल कर देता है, आपका जो स्टमक है ना बहुत जल्दी भर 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 सा जाता है। और यहाँ पर वो मेरा थोड़ा सा मैंने उसको बस ढक के थोड़ा सा पका लिया था और उसके बाद जिससे कि बस उसके जो मसाले हैं ना उसमें अच्छे से ब्लेंड हो जाएं। और यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया था थोड़ा सा हरा धनिया, हाँ बारीक कटा हुआ काट के डाल दिया था, गार्निश कर दिया था, तो उससे टेस्ट तो बहुत अच्छा आ ही जाता है। तो ये झटपट एकदम बन जाती है, इसमें कोई झंझट नहीं है, कोई इसमें बहुत ज़्यादा पानी, हाँ नहीं तो हमने पानी नहीं डाला, तो सिंपल एकदम बन जाने वाला है और बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, प्लस हेल्दी भी होता है। आप मॉर्निंग में जैसे अगर सपोज़ आपने पराठे नहीं बनाए हैं, आपने चपाती बनाई है, तो चपाती के साथ आप सिंपल इसको खा सकते हो, आ, और साथ में दही भी यानी कर्ड ले सकते हो, या फिर आप कुछ और जैसे चटनी कोई है आपके पास, सॉस है आपने घर में बनाई है, उसके साथ खा सकते हो। तो नॉर्मली मैं क्या करती हूँ कि घर पे जो कच्चा आम होता है ना और जो गुड़ होता है, तो उसकी मैं एक वो मीठी वाली लौंजी बना लेती हूँ, तो वो भी मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो अभी तीन चार दिन से मैं कोशिश कर रही थी कि जल्दी से यार कच्चा आम मुझे मिल जाए, बट ऑनलाइन मुझे कहीं मिल नहीं रहा और ऑफलाइन मेरे को जाने का टाइम नहीं मिल रहा। <laughs> तो आ, बट हाँ, उसकी भी रेसिपी मैं जल्दी शेयर करूँगी, वो बहुत अच्छी लगती है और वो आपकी हफ्ते भर तक चल जाती है। आप उसको अगर सही से बनाकर और सही से पैक करके मतलब उसको सही से कंटेनर में रखते हो ना तो वो अच्छे से चल जाती है। तो I hope आपको ये ईजी सा सिंपल ब्रेकफास्ट जो instant ब्रेकफास्ट है, क्योंकि भुर्जी ना हमारी झटपट बन जाती है और सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी तो है ही, प्रोटीन मिल जाता है, कैल्शियम मिल जाता है, और क्या चाहिए यार, घर में बैठे बैठे सब कुछ मिल रहा है, सप्लीमेंट्स खाने की ज़रूरत नहीं है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो please like my channel, subscribe my channel. हंसते रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। मैं मिलूंगी अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।